Welcome to only IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 26 March 2021। माफ़ करिएगा, आज इस सेशन में काफ़ी देर हो गई, मुझे कहीं जाना पड़ गया था और काफ़ी जल्दी करते हुए भी लौटते लौटते काफ़ी देर हो गई। खैर चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपना पहला आर्टिकल। हमारा फर्स्ट आर्टिकल आईसीजीएस वज्र के बारे में है। आईसीजीएस का यहाँ पे फुल फॉर्म है इंडियन कोस्ट गार्ड शिप। इसे अभी हाल ही में कमीशन किया गया है। ये India की कोस्टल सिक्योरिटी को एनहेंस करेगा, ऐसा न्यूज़ में आया। तो आईसीजीएस वज्र है क्या? ये कोस्ट गार्ड का एक शिप है जिसे इंडिजीनियसली डिज़ाइन भी किया गया है और बिल्ट भी किया गया है। किसने बनाया है इसे? Larsen and Toubro ship builders या शिप बिल्डिंग लिमिटेड, जिसे आप इन शॉर्ट एल एन टी भी कहा करते हैं। जो आईसीजीएस वज्र है ये 7 ऑफशोर पेट्रोल वेसल्स बनाने की सीरीज में छठे नंबर पर आता है। देखेंगे कि बाकी के जो 5 हैं वो कौन से हैं और एक कौन सा बाकी है। फीचर्स की बात करें तो ये 98 मीटर का एक पूरा शिप है जिसे स्टेट ऑफ आर्ट फैसिलिटीज़ के साथ इक्विप किया गया है। स्टेट ऑफ आर्ट का मतलब ये होता है कि एट that time जो हाईएस्ट लेवल की टेक्नोलॉजी अवेलेबल है उसका इस्तेमाल करना। अब देखिए, जो टेक्नोलॉजी आज है सबसे ज़्यादा एडवांस है वो कुछ समय बाद धीमी पड़ जाएगी या उससे भी एडवांस टेक्नोलॉजीज आ जाएंगी। तो स्टेट ऑफ द आर्ट का मतलब होता है एट that time. ये जो वेसल है ये ट्विन इंजन हेलीकॉप्टर को और 4 हाई स्पीड बोट्स को कैरी करने की कैपेबिलिटी रखता है। तो फ़ायदा क्या होगा, अगर कहीं कोई पर सर्च और रेस्क्यू ऑपरेशन चलाना है, लॉ इन्फोर्स करना है या मैरीटाइम पेट्रोलिंग करनी है तो उसमें आईसीजीएस वज्र का इस्तेमाल किया जा सकता है। पोल्यूशन रिस्पॉन्स के लिए भी जो इक्विपमेंट रिक्वायर्ड होते हैं, लाइक अगर समंदर में ऑयल स्पिल हो गया तो उसे भी हैंडल करने के लिए आईसीजीएस वज्र का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। Vikram class offshore patrol vessel, इस सीरीज में 7 ऑफशोर पेट्रोल वेसल्स बनाए जाने हैं जिसे एल एंड टी शिप बिल्डिंग तैयार कर रही है इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए। इस क्रम में देखिए ये छठे नंबर पर आता है वज्र। इसके पहले के 5 विक्रम, विजय, वीरा, वराह और वरद हैं। इसके बाद जो तैयार होगा वो होगा विग्रह। ऑफशोर पेट्रोल जो व्हीकल या वेसल्स होते क्या हैं, ये एक्चुअली में लॉन्ग रेंज सरफेस शिप्स होते हैं जो काफ़ी लंबी दूरी तय कर सकते हैं, मैरीटाइम जोन में लंबे समय तक रहकर अपने ऑपरेशंस कंडक्ट कर सकते हैं। ये हेलीकॉप्टर ऑपरेशन कैपेबिलिटीज रखते हैं। रोल्स की बात करें तो बिल्कुल वही, मतलब पुलिसिंग करना, कंट्रोल एंड सर्विलांस करना, एंटी स्मगलिंग ऑपरेशंस को कंडक्ट करना, ये सारे काम ये वेसल्स कंप्लीट करते हैं। जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो ऑक्सफैम इनइक्वलिटी इंडेक्स के बारे में है। अभी हाल ही में minister of labour and employment ने रिटर्न रिप्लाई दिया जब उनसे सवाल पूछा गया था कि ऑक्सफैम इनइक्वलिटी इंडेक्स में India की परफॉर्मेंस अच्छी क्यों नहीं है। So that was the context. बात करते हैं इस इंडेक्स के बारे में। इस इंडेक्स को रिलीज किया जाता है ऑक्सफैम इंटरनेशनल के द्वारा। इस इंडेक्स में 148 कंट्रीज को इवेल्युएट किया गया था तीन एरियाज में इवैल्यूएशन मेजर्स को ऑप्ट करके। वो तीन एरियाज कौन थे, कौन से थे? एक्चुअली में देखिए, सरकार क्या प्रयास कर रही है देश में इनइक्वलिटी को कम करने के लिए, उन्हें तीन एरियाज में क्लासिफाई करके इवैल्यूएशन करते हैं सरकार के प्रयासों को। जैसे पब्लिक सर्विस में सरकार क्या कर रही है, हेल्थ, एजुकेशन या सोशल प्रोटेक्शन ग्रांट करने के लिए गवर्नमेंट कैसे प्रयास कर रही है, गवर्नमेंट का टैक्सेशन सिस्टम कैसा है, क्या इससे इनइक्वलिटी कम होती है, लाइक जो ज़्यादा अर्न करने वाले हैं उनसे ज़्यादा टैक्स ले लिया जाता है, जो कम अर्न करते हैं उनसे या तो नहीं लिया जाता या बहुत कम लिया जाता है, ताकि एक इक्वलिटी बनी रहे। वर्कर्स को क्या राइट दिए जाते हैं, ये तीन पैरामीटर्स पर इवेल्युएशन किया जाता है। डेफिनेटली जो India है उसने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। इस इंडेक्स को नॉर्वे ने टॉप किया था और डेनमार्क, जर्मनी उसके बाद नंबर पर आए। India को 158 कंट्रीज में 129th rank पे रखा गया, जो कि बहुत अच्छी रैंकिंग नहीं है। अगर आप देखें तो पाकिस्तान की जो रैंकिंग है दैट इज 128, यानी कि India से बेहतर है। बांग्लादेश 113, नेपाल 112, भूटान यहाँ पर 146 आपको मिलेगा जो कि India से खराब है। देन अफगानिस्तान 102 और श्रीलंका 94। इस तरीके से आप देखेंगे तो भूटान को छोड़कर लगभग सभी पड़ोसी देशों ने India से अच्छा परफॉर्म किया है इस इनइक्वलिटी इंडेक्स में। ये सारी बातें इस इनइक्वलिटी इंडेक्स के बारे में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल टुलिप गार्डन के बारे में है। टुलिप फूल की एक प्रजाति होती है। हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने अभी सभी लोगों से कहा कि ज़बरवन रेंज में जो टुलिप गार्डन है वहां पर सभी लोग विजिट करें जम्मू एंड कश्मीर में। ये जो ज़बरवन की लोकेशन है वो पीर पंजाल और ग्रेट हिमालयन रेंज के बीच में है। टुलिप गार्डन जो कि ज़बरवन के फुटहिल्स में सिचुएटेड है, ये गार्डन्स बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं, मतलब सीनिक ब्यूटी बहुत अच्छी होती है। जो भी वहाँ घूमने जाएगा डेफिनेटली उसे मज़ा आएगा, अच्छा लगेगा। ये एशिया का सबसे बड़ा टुलिप गार्डन है जो कि 30 हेक्टेयर में फैला हुआ है। यहाँ पर आपको 64 टुलिप की वैरायटीज़ मिल जाएंगी। इसे 2007 में स्टार्ट किया गया था इसकी गार्डनिंग को, ताकि लोग और ज़्यादा अट्रैक्ट हों, जम्मू एंड कश्मीर वैली को विजिट करें। ज़बरवन रेंज की बात करें तो ये शॉर्ट सब माउंटेन रेंज है जो पीर पंजाल और ग्रेट हिमालयन रेंज के बीच में मिलेगा। देखिए यहाँ पर मैप में आप देखेंगे तो ये पीर पंजाल रेंज की लोकेशन को दिखाया गया है। इसके जस्ट नॉर्थ में ग्रेटर हिमालयन की लोकेशंस हैं। तो यहीं पर आपको सेंटर में मिलती है इसकी लोकेशन। इसकी जो हाईएस्ट पीक है वो महादेव पीक है, जो तेरह हज़ार तेरह फीट की है, तीन हज़ार नौ सौ छाछठ मीटर, लगभग चार किलोमीटर ऊंचाई आप समझ सकते हैं। शंकराचार्य टेम्पल है जो कि जबरवन रेंज के सेंट्रल पार्ट में ही बनाया गया है। तो ये सारी बातें इस आर्टिकल पर। हमारा next article chief justice of India के बारे में है। चीफ जस्टिस शरद ए बोबडे ने अभी रिकमेंड किया अपने बाद आने वाले चीफ जस्टिस का नाम। नाम उन्होंने बताया है एन वी रमन का, या एन वी रमना आप कह लीजिए। ये सीनियर मोस्ट जज हैं सुप्रीम कोर्ट के। तो इसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ India की जो पदवी है वो इन्हें ही मिलेगी, जो जिम्मेदारी है वो इन्हें ही मिलेगी। बात करते हैं, देखिए जो चीफ जस्टिस ऑफ India होते हैं वो चीफ जज होते हैं सुप्रीम कोर्ट के, हाईएस्ट रैंकिंग ऑफिसर होते हैं इंडियन जुडिशरी में जस्टिस रमना। अब ये 24 अप्रैल के बाद भारत के forty eighth chief justice of India बन जाएंगे। तो महज शरद ए बोबडे के इनके नाम को रिकमेंड कर देने से ये चीफ जस्टिस ऑफ India बन जाएंगे। मतलब ये क्या मामला हुआ, किसी ने कह दिया कि मेरे बाद सक्सेसर ये होंगे तो ये तय हो गया कि वो चीफ जस्टिस बन जाएंगे। बिल्कुल ऐसा ही होता है। India में बात करते हैं, जो आर्टिकल 124 है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वो ये तो बताता है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस का अपॉइंटमेंट कैसे होगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का अपॉइंटमेंट कैसे होगा इसका हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कोई स्पेसिफिक प्रोविजन है ही नहीं। एक जो प्रोविजन चलता आ रहा है that is कि सीजीआई जो होंगे वो सीनियर मोस्ट जज होंगे सुप्रीम कोर्ट के। अब क्या प्रोसीजर ऑप्ट किया जाता है चीफ जस्टिस ऑफ India को अपॉइंट करने के लिए? लॉ मिनिस्टर को जिम्मेदारी दी जाती है। वो जो आउटगोइंग सीजीआई होते हैं उनसे रिकमेंडेशन लेते हैं। जो वर्तमान में सीजीआई हैं वो रिटायर हो जाएंगे तो नया कौन आएगा, तो जो वर्तमान में है उनसे ही पूछा जाता है कि आप बताइए कि किसको आपके बाद चीफ जस्टिस ऑफ India बना दिया जाए। तो जो सबसे सीनियर मोस्ट जज होता है वो उसका नाम रिकमेंड कर देते हैं कि मेरे बाद ये सबसे सीनियर हैं तो आप इन्हें ही सीजीआई बना दीजिए। लेकिन कई बार डाउट इस बात पर होता है कि जो उनके पास सीनियर हैं क्या वो मेंटली या फिजिकली इतने कैपेबल हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट या पूरे देश की जो जुडिशरी है उसे हैंडल कर सकें। इस संबंध में अगर कोई डाउट आता है तो आर्टिकल 124 क्लॉज 2 इस बारे में भी प्रावधान करता है कि लॉ मिनिस्टर बाकी के जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के उनसे भी कंसल्ट कर सकते हैं कि उनसे पूछ लें कि क्या आपको लगता है ठीक है कर लेंगे काम कि नहीं कर लेंगे। उनके पास एक बार नाम आ गया जो सीनियर मोस्ट जज हैं, जो आउटगोइंग सीजीआई, उन्होंने नाम रिकमेंड कर दिया, तो फिर लॉ मिनिस्टर इस बात की रिकमेंडेशन प्राइम मिनिस्टर को देते हैं और प्राइम मिनिस्टर उनका नाम सजेस्ट कर देते हैं प्रेसिडेंट को कि आप इन्हें ही हमारे लिए सीजीआई या पूरे देश के लिए जो सीजीआई है वो अपॉइंट कर दीजिए। अब देखिए, चूंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सीजीआई बनने की कोई स्पेसिफिक एलिजिबिलिटी तो दी नहीं गई है, तो एक परंपरा चली आ रही है कि जो सीनियर मोस्ट जज होंगे उन्हें ही चीफ जस्टिस ऑफ India बना दिया जाएगा। अब बड़ा सवाल यह है कि सीनियरिटी को जज कैसे करते हैं।
ध्यान दीजिएगा कि सीनियरिटी को जज करने का क्राइटेरिया एज बिल्कुल नहीं है। जो उम्र में ज़्यादा बड़ा है वो सीजेआई बनेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। सीनियरिटी जज की जाती है कि सुप्रीम कोर्ट में अपॉइंटमेंट किसे पहले मिला है, मतलब जिसने जितने ज़्यादा समय तक सुप्रीम कोर्ट में सर्व किया है वो उतना सीनियर माना जाएगा, चाहे उम्र में वो छोटा ही क्यों ना हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखिए कुछ डाउट्स क्रिएट होते हैं इस दौरान कि अगर दो लोगों का अपॉइंटमेंट एक ही दिन हुआ है तब हम कैसे पता करेंगे कि दोनों में सीनियर कौन है। जैसे कुछ लोग ऐसे सिली क्वेश्चंस करते हैं कुछ टीचर्स से कि सर अगर प्रेसिडेंट की मृत्यु हो जाए तो फिर प्रेसिडेंट कौन बनेगा, वाइस प्रेसिडेंट बनेगा, वाइस प्रेसिडेंट भी मर जाए तो प्रेसिडेंट कौन बनेगा, तो सीजेआई बन जाएगा। जब सीजेआई भी मर जाए तो फिर प्रेसिडेंट कौन बनेगा, तो इस पर टीचर जवाब देता है कि अगर तुम ही मर जाओ तो फिर ये सवाल कौन करेगा। अरे भाई एक साथ सब क्यों मर जाएंगे? वैसे हर चीज़ का प्रावधान होता है, अगर सीजेआई भी मर जाएगा तो उसके बाद कोई ना कोई सीजेआई तो बनेगा ना, जो सीजेआई बनेगा वही प्रेसिडेंट बन जाएगा, यानी कि सीनियर मोस्ट जज। तो सीनियर मोस्ट जज तो सुप्रीम कोर्ट में हमेशा रहेंगे, तो हमारे पास प्रेसिडेंट हमेशा रहेगा, कोई समस्या की बात नहीं है। वैसे ही यहाँ पर भी अगर ये केस आता है, लाइक दो लोगों ने सेम डे पर अपॉइंटमेंट लिया है सुप्रीम कोर्ट में, तो फिर हम कैसे पता करेंगे कि सीनियर कौन है? तो यहाँ पे देखा जाएगा कि शपथ किसने पहले ली थी। हो सकता है दोनों लोगों के शपथ का दिन अलग-अलग हो, एक व्यक्ति ने पहले ही शपथ ले ली हो, दूसरे ने कुछ दिन बाद ली हो। तो अगर किसी ने पहले ही शपथ ली है तो वो सीनियर बन जाएगा, चाहे अपॉइंटमेंट सेम डे पर हुआ हो। अब एक किस्सा ये भी हो सकता है कि दोनों लोगों ने एक ही दिन शपथ ले ली हो, तो अगर दोनों लोगों ने एक ही दिन शपथ ली है तब कैसे पता करेंगे कि कौन सीनियर है? तो फिर ये देखा जाएगा कि हाई कोर्ट में किसने कितने ज़्यादा समय तक सर्व किया है। अगर किसी ने हाई कोर्ट में एक व्यक्ति की तुलना में ज़्यादा समय तक सर्व किया है तो फिर उसे सीनियर मान लिया जाएगा। अब देखिए ये बहुत अनयूजुअल है कि हाई कोर्ट में भी दोनों ने equal number of days serve किया हो, ठीक है। एक क्राइटेरिया और देखा जाता है, जैसे कुछ लोगों को सीधे बार से, जैसे क्राइटेरिया ये है ना कि पाँच साल तक आप हाई कोर्ट के जज हो या फिर दस साल तक किसी हाई कोर्ट में एज एडवोकेट आपने सर्व किया हो, तो मतलब एक एडवोकेट भी सुप्रीम कोर्ट का जज बन सकता है। तो अगर कोई बार से अपॉइंट होकर आया है तो उसकी तुलना में जो बेंच से अपॉइंट होकर आया है, यानी कि हाई कोर्ट का जज जो सुप्रीम कोर्ट में जाकर सर्व कर रहा है, उसे प्रायोरिटी दी जाएगी। इस परंपरा को इतिहास में दो बार ब्रीच किया गया है। 1973 में ए एन रे को उनके तीन सीनियर जजेस से सुपरसीड करके सीजेआई बना दिया गया था, क्योंकि इंदिरा गांधी जी नाराज चल रही थी और उसी समय, उस समय उन्हीं की सरकार हुआ करती थी। 1975 में मिर्जा हमीदुल्ला बेग, इन्हें एम एच बेग के नाम से भी पुकारा जाता है, इन्हें सीजेआई बना दिया गया था जस्टिस एच आर खन्ना को सुपरसीड करके। तो ऐसे कई बार केसेस हुए हैं। टेन्योर की अगर हम बात करें तो एक बार अगर सीजेआई अपॉइंट हो जाते हैं तो पैंसठ वर्ष की उम्र तक अपने पद पर बने रहते हैं। आर्टिकल 124 का क्लॉज 4 ये कहता है कि सुप्रीम कोर्ट के जज को इंपीचमेंट के प्रोसेस के माध्यम से ही जो पार्लियामेंट में चलाया जाता है उनके पद से हटाया जा सकता है। हमारा next article sixth schedule areas के बारे में है। Union minister of home affairs ने अभी हाल ही में लोकसभा को इन्फॉर्म किया कि हमारे पास ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है कि हम आसाम के सिक्स्थ शेड्यूल के एरियाज में पंचायती राज की व्यवस्था को लागू करें, ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बात करते हैं सिक्स्थ शेड्यूल के बारे में, लेकिन उसके पहले मैं आपको एक अंतर स्पष्ट कर देता हूं। देखिए, एक है पांचवी अनुसूची और दूसरी है छठवीं अनुसूची। अक्सर हमें कंफ्यूजन होता है कि दोनों में अंतर क्या है, तो मैं बता दूं कि एक चीज बिल्कुल कॉमन है, पांचवी अनुसूची और छठवीं अनुसूची दो की दोनों ही ट्राइबल पॉपुलेशन के लिए हैं। ट्राइबल पॉपुलेशन के लिए होने का मतलब ये है कि उनकी जो कल्चरल आइडेंटिटी है, जो उनका एक इंडिजीनियस नेचर है, हम उसे कंजर्व करें। अब अगर पांचवी और छठी दोनों ही अनुसूचियां ट्राइबल पॉपुलेशन के लिए हैं तो फिर दो क्यों हैं, अलग-अलग क्यों मतलब अनुसूची बनाई गई, सब एक ही में क्यों नहीं रख दिया गया? तो एक जो फंडामेंटल डिफरेंस है वो ये है कि पांचवी अनुसूची में आपको बाकी के सारे राज्य मिलेंगे, जबकि छठी अनुसूची में आपको आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम ये राज्य मिलेंगे। ये चारों राज्य आपको पांचवी अनुसूची में नहीं मिलेंगे, ये केवल छठी में है। आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उसके लिए प्रावधान छठी अनुसूची में किए गए हैं। यहां पर भी ट्राइबल पॉपुलेशन है बाकी राज्यों की, तो फिर अलग-अलग क्यों किया गया? मतलब दोनों ही अगर ट्राइबल पॉपुलेशन है तो छठी अनुसूची में जो आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उसे भी पांचवी अनुसूची में डाल देते तो क्या हो जाता? रीजन फंडामेंटल ये है कि आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो बाकी ट्राइबल पॉपुलेशन से काफी डिफरेंट है। ये अभी भी खुद को मेन स्ट्रीम से नहीं जोड़ पाए हैं। बाकी जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो कहीं ना कहीं मेन स्ट्रीम पॉपुलेशन से जुड़ गई है, जबकि ये अभी भी अपना जो प्रिस्टीन नेचर है, जो प्राचीनता है, वो बनाए रखे हुए हैं। इसीलिए इनके लिए छठी अनुसूची में अलग से प्रावधान किया गया है। पांचवी अनुसूची में ट्राइबल पॉपुलेशन को कंजर्व करने के लिए या फिर उनके जो इंडिजीनियस नेचर है उसे प्रोटेक्ट करने के लिए ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल का प्रावधान किया गया है। वहीं दूसरी ओर छठी अनुसूची में ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट का प्रावधान है और इन्हें एडमिनिस्टर करने के लिए ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स होती हैं। तो छठी अनुसूची के बारे में बात कर रहे हैं। ये आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उसकी ऑटोनॉमी को प्रिजर्व करने के लिए तैयार किया गया है। वहां पर उन्हें लैंड, हेल्थ, एग्रीकल्चर और बाकी कई सारे मुद्दों पर काफी ऑटोनॉमी होती है लॉज वगैरह बनाने को लेकर। आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम में आपको 10 ऑटोनॉमस काउंसिल्स मिलेंगी। ये जो स्पेशल प्रोविजन है इसके संबंध में आपको आर्टिकल 242, 244 के क्लॉज 2 और आर्टिकल 275 के क्लॉज 1 में प्रावधान मिल जाएंगे। प्रोविजंस क्या हैं सिक्स्थ शेड्यूल को लेकर? गवर्नर इंपावर्ड होते हैं किसी एरिया को ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट के तौर पर ऑर्गेनाइज या रीऑर्गेनाइज करने को लेकर। यह अधिकार गवर्नर के पास है। अगर मान लीजिए एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट जो डिक्लेयर किया गया है उसमें अलग-अलग ट्राइब्स हैं, तो फिर उन अलग-अलग ट्राइब्स के लिए उस ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट के भीतर ही ऑटोनॉमस रीजन बनाए जाएंगे। लाइक ये एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट बनाया गया, लेकिन इसमें कई सारी ट्राइबल पॉपुलेशंस और भी हैं, अलग-अलग हैं, तो फिर इनके लिए अलग-अलग ऑटोनॉमस रीजन्स बना दिए जाएंगे। कंपोजिशन की बात करें तो इस ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट को एडमिनिस्टर करने के लिए ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल या डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बनाई जाएगी। ये डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होगी, इसमें होंगे 30 मेंबर्स। 30 मेंबर्स में से जो 4 मेंबर्स होंगे उन्हें तो गवर्नर अपॉइंट अपनी ओर से नॉमिनेट करेंगे और बाकी की जो 26 होंगे उनको इलेक्ट किया जाएगा एडल्ट फ्रेंचाइज के माध्यम से। जो लोग इलेक्ट किए जाएंगे यानी कि ये 26 लोग, इनका टेन्योर 5 साल का होगा अगर उसके पहले काउंसिल को डिसॉल्व ना किया जाए तो। और ये जो बाकी के 4 मेंबर हैं जिनको नॉमिनेट किया जाएगा गवर्नर के द्वारा, ये लोग गवर्नर के प्रसाद पर्यंत अपने पद पे बने रहेंगे। हर ऑटोनॉमस रीजन के पास एक सेपरेट रीजनल काउंसिल भी होगी। लाइक हम यहाँ पे बात कर रहे थे, यहाँ पर तो ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होगी और इनके पास एक रीजनल काउंसिल भी होगी जो इस रीजन के एडमिनिस्ट्रेशन को देखेगी। काउंसिल के पास काफी पावर होती है, ये पूरे एरिया को एडमिनिस्टर करते हैं। ये land, forest, canal water, shifting cultivation, village administration, inheritance of property, marriage, divorce, social custom, इन सभी मुद्दों पर कानून भी बना सकते हैं। हालांकि इनके कानूनों को गवर्नर की एसेंट रिक्वायर्ड होती है। इसके अतिरिक्त विलेज काउंसिल का भी प्रावधान होता है। जो विलेज काउंसिल होती है वो कोर्ट चला सकते हैं विवादों का निपटारा करने के लिए वेरियस ट्राइब्स के बीच में, और अपील को भी सुन सकते हैं। इस संबंध में जो हाई कोर्ट के अधिकार होंगे वो क्या होंगे, ये गवर्नर ही स्पेसिफाई करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको पांचवी और छठवीं अनुसूची की बातों में काफी कुछ क्लैरिटी आ गई होगी। नेक्स्ट आर्टिकल यूनिटार के बारे में है, UN institute for training and research. हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने अभी यूनिटार को धन्यवाद दिया। यूनिटार ने भी India ने जो एफर्ट्स किए हैं प्रीमेच्योर मोर्टेलिटी को रिड्यूस करने को लेकर नॉन कम्युनिकेबल डिसीज के केसेस में, उस पर India को अप्रिसिएट किया। नॉन कम्युनिकेबल डिसीज वो डिसीज होती है जो किसी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलती, लाइक कई टाइप्स ऑफ कैंसर, किडनी की डिसीज हो गई, हार्ट डिसीज हो गई या फिर डायबिटीज हो गई, ये किसी के छूने से तो फैलता नहीं है, ये नॉन कम्युनिकेबल डिसीज है। बात यूनिटार की कर रहे हैं, ये एक ट्रेनिंग आर्म है जो इनोवेटिव आइडियाज के लिए ट्रेनिंग देता है। यूनाइटेड नेशंस सिस्टम से ये एसोसिएटेड है। 1963 में इसे बनाया गया था। इस संबंध में रिकमेंडेशन आई थी यूनाइटेड नेशंस की इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल के द्वारा। जनरल असेंबली के पास ऐसी कोई बॉडी बनाई जाए, ऐसी रिकमेंडेशन आई थी। इनका मैंडेट ये है कि ये ट्रेनिंग देते हैं इनोवेटिव आइडियाज के लिए और कैपेसिटी डेवलपमेंट करते हैं। मेनली इनका जो फोकस है वो developing countries होती हैं, स्पेशल फोकस होता है जो लीस्ट developed countries हैं उनके ऊपर, स्मॉल आइलैंड developing स्टेट्स के ऊपर और बाकी ऐसे ग्रुप और कम्युनिटीज के ऊपर जो ज़्यादा वल्नरेबल हैं। हेडक्वार्टर इसका स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। Governance, इसमें देखिए एक ऑटोनॉमस बॉडी होती है, ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है यूनाइटेड नेशन सिस्टम की, जिसके हेड एक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर होते हैं। वर्तमान में वो निखिल सेठ हैं India के, जो 2015 में अपॉइंट किए गए थे। फंडिंग देखिए ये प्रोजेक्ट बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब एक प्रोजेक्ट लेते हैं उस पर ये वर्क करते हैं। यूनाइटेड नेशंस के बजट से इनको कुछ नहीं मिलता, वॉलंटरली अगर किसी ने कुछ इनको पैसे दे दिए तो उसी से अपना काम चलाते हैं। कुछ स्टेटमेंट है, आपको ट्रू एंड फॉल्स बताना है। आईसीजीएस वज्र ऑफशोर पेट्रोल वेसल है। यूनिटार डेडिकेटेड ट्रेनिंग आर्म है यूनाइटेड नेशन सिस्टम की। जाबरवान हिल्स एशिया की लार्जेस्ट टुलिप गार्डन जो है वो जाबरवान रेंज के फुट हिल्स में लोकेटेड है। चीफ जस्टिस ऑफ India, इनकी जो सीनियरिटी होती है वो एज के बेसिस पे डिटरमाइन की जाती है। बताइए कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, कौन सा गलत है। आज के सेशन में यहीं पे रुकेंगे। Thank you very much.